नमस्कार दोस्तों दोस्तों आप सभी का स्वागत है Education India में। तो UP Chunav 2022 को लेकर जनता की ओर से लगातार वोटिंग की जा रही है। अब तक पांच चरणों की दो सौ बानवे सीटों पर शांतिपूर्ण तरीके से बम्पर मतदान संपन्न हो चुका है। इस दौरान जनता ने जो है तीन हजार से भी ज्यादा प्रत्याशियों के भाग्य का फैसला ईवीएम में पैक कर दिया है और 10 मार्च को जब नतीजे आएंगे तभी पता चलेगा कि कौन कहां से जीतेगा और किस पार्टी को कितनी सीटें मिलेगी। लेकिन उससे पहले हमारी टीम ने यूपी की सभी 403 सीटों का सबसे बड़ा सर्वे किया है। हमारी टीम ने यूपी के चप्पे चप्पे की यात्रा की है और जनता जनार्दन से उनकी राय जानी है, यानी कि यूपी की जनता का मूड पता किया है और उसके बाद एक एक सीट का सटीक ओपिनियन पोल तैयार किया है। कुल मिलाकर दोस्तों सभी 403 सीटों का ओपिनियन पोल बना लिया है, जो कि अभी हम आपके सामने पेश करेंगे। वहीं ओपिनियन पोल को देखकर हर पार्टी में खलबली मच चुकी है, नेताओं के होश उड़ चुके हैं तो मंत्रियों की भी नींदें उड़ चुकी है, क्योंकि जनता ने हर पार्टी को वोट की चोट दे दी और सियासी घमासान में जनता ने हर पार्टी से गुलाटी मारी है और सियासी दंगल में हर पार्टी का जनता ने बंटाधार कर दिया है और इसी वजह से हर पार्टी को यहां पर नानी याद आ चुकी है। तो अभी आपको जो UP Chunav का सबसे बड़ा सटीक ओपिनियन पोल बताएंगे, जिससे आप सभी को ये मालूम हो जाएगा कि कौन कहां से जीतेगा और किस पार्टी को कितनी सीटें मिलेगी। लेकिन उससे पहले आप सभी से हमारी एक छोटी सी गुजारिश है कि यदि आपने अभी तक Education India को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी के अभी Education India को सब्सक्राइब करें व घंटी के निशान पर भी प्रेस करें ताकि आपको आगे भी UP Chunav के ओपिनियन पोल का हर वीडियो सबसे पहले देखने को मिले। तो चलिए अभी इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो UP Chunav 2022 को लेकर हमारी टीम ने यूपी के चप्पे चप्पे की यात्रा की। हमारी टीम ने जो यूपी के हर इलाके में जाकर सर्वे किया और दोस्तों यूपी की जनता से पूछा है कि आपके मन में क्या है। और दोस्तों हमने जो है यूपी की जनता की नब्ज पकड़ने के बाद उनके मन की बातों को खंगाला है और उसी के बाद जो है सभी 403 सीटों का ओपिनियन पोल तैयार किया है, जो कि दोस्तों अभी आपको सभी जिलों के अनुसार बताएंगे। तो सबसे पहले बात करते हैं शामली जिले के ओपिनियन पोल की। तो यहां पर दोस्तों तीन सीटें पड़ती है और यहां पर बीजेपी जो है दो सीटों पर जीतेगी। तो एक सीट ऐसी होगी जहां पर सपा को जीत हासिल होगी। ऐसे में यहां पर दोस्तों बीजेपी और सपा के बीच सीधे तौर पर जंग होगी, क्योंकि यहां पर दोस्तों बसपा और कांग्रेस पार्टी का खाता नहीं खुलेगा। इन दोनों पार्टियों को यहां पर जनता नकारेगी।
और इसी वजह से यहाँ पर दोस्तों बीजेपी की कमल और यहाँ पर सपा के लाल टोपी के बीच लड़ाई होगी सत्ता के लिए। आगे बात करें मुजफ्फरनगर की छह सीटों के ओपिनियन पोल की, तो जाट लैंड का सबसे बड़ा इलाका माना जाता है और यहाँ पर दोस्तों किसान ज्यादा है और इसी वजह से यहाँ पर बीजेपी को तीन सीटों से जो है संतुष्ट होना पड़ेगा। तो यहाँ पर दोस्तों सपा के पाले में तीन सीटें जाएगी। ऐसे में यहाँ पर दोस्तों कांटे की जंग होगी, नाक की लड़ाई बन जाएगी यहाँ पर बीजेपी और सपा के लिए। यहाँ पर दोस्तों बसपा और कांग्रेस पार्टी अपना खाता नहीं खोल पाएगी। ऐसे में यहाँ पर दोस्तों इन दिनों पार्टियों का जनता सफाया कर देगी। यहाँ पर दोस्तों बीजेपी और सपा ऐसी पार्टियां होगी जिन दोनों पार्टियों के बीच मुकाबला होगा। आगे बात करें मेरठ की सात सीटों के ओपिनियन पोल की, तो यहाँ पर बीजेपी चार सीटों पर जो है जीत का परचम लहराएगी। यानी दोस्तों ऐसी यहाँ पर चार सीटें होगी जहां पर अमित शाह की चाणक्य नीति सफल हो जाएगी और यहाँ पर दोस्तों बीजेपी अपना कमल खिला देगी। तो यहाँ पर दोस्तों तीन सीटें ऐसी देखने को मिलेगी जहां पर सपा का तूफान आएगा, यानी कि वहां पर दोस्तों सपा अपने जीत का पताका लहराएगी। तो यहाँ पर दोस्तों बसपा और कांग्रेस पार्टी जो है विफल हो जाएगी और यहाँ पर भी दोस्तों जनता इन दोनों पार्टियों को ठुकराएगी। यानी यहाँ पर दोस्तों जनता अपने पैर से इन दोनों पार्टियों को ठोकर मारेगी और ये दोनों पार्टी यहाँ पर दोस्तों सत्ता के खेल से बाहर हो जाएगी। ऐसे में यहाँ पर दोस्तों सियासी मैदान में जो है बीजेपी और सपा के बीच जंग होगी। आगे बात करें मथुरा की पांच सीटों के ओपिनियन पोल की, तो यहाँ पर दोस्तों बीजेपी की भंगवा लहर देखने को मिलेगी, बीजेपी की प्रचंड लहर देखने को मिलेगी और बीजेपी की आंधी ऐसी आएगी कि हर पार्टी उड़ जाएगी। यहाँ पर दोस्तों एक भी ऐसी पार्टी नहीं होगी जो यहाँ पर खाता खोलेगी। यहाँ पर दोस्तों बीजेपी की आंधी में जो है एक भी ऐसी पार्टी नहीं होगी जो यहाँ पर दोस्तों अपना खाता खोल के इज्जत बचा पाएगी। यहाँ पर दोस्तों बीजेपी के नाम पांचों सीटें हो जाएगी। ऐसे में यहाँ पर दोस्तों सपा, बसपा और कांग्रेस पार्टी तो यहाँ पर पानी भी नहीं मांग पाएगी। यानी इन दोनों पार्टियों का यहाँ पर दोस्तों खाता नहीं खुलेगा। इसी के साथ ही सपा का भी यहाँ पर दोस्तों जनता सफाया कर देगी। आगे बात करते हैं हापुड़ की तीन सीटों के ओपिनियन पोल की, तो यहाँ पर दोस्तों बीजेपी की लहर देखने को मिलेगी एक सीट पर, तो दो सीटें ऐसी होगी जहां पर सपा का तूफान आएगा, सपा का जलजला देखने को मिलेगा। वहीं दोस्तों बसपा और कांग्रेस पार्टी तो यहाँ पर भी दोस्तों सुपड़ा साफ न करा देगी। यानी इन दोनों पार्टियों का यहाँ पर भी खाता नहीं खुलेगा, किसी प्रकार का वर्चस्व यहाँ पर कांग्रेस और बसपा का नहीं होगा। ऐसे में यहाँ पर दोस्तों बीजेपी और सपा के लिए यहाँ पर दोस्तों नाक की लड़ाई होगी। आगे बात करते हैं गाजियाबाद की पांच सीटों के ओपिनियन पोल की, तो यहाँ पर दोस्तों दो सीटें ऐसी रहेगी जहां पर बीजेपी को जीत हासिल हो जाएगी। तो यहाँ पर दोस्तों तीन सीटें ऐसी होगी जहां पर सपा के भाग्य में लिखा होगा कि वहां पर आपको जीत मिलेगी। हालांकि दोस्तों यहाँ पर बसपा और कांग्रेस पार्टी जो है सपा और बीजेपी के खेल में फंस जाएगी। यानी कि यहाँ पर दोस्तों बीजेपी और सपा की नीतियों के चलते यहाँ पर बसपा और कांग्रेस पार्टी धराशायी हो जाएगी और यहाँ पर जनता जो है सपा और बीजेपी के साथ होगी। ऐसे में यहाँ पर दोस्तों बीजेपी और सपा के बीच सीधे तौर पर वर्चस्व की जंग होगी। आगे बात करें गौतम बुद्ध नगर की तीन सीटों के ओपिनियन पोल की, तो यहाँ पर बीजेपी हर पार्टी को जो है हरा देगी। बीजेपी यहाँ पर दोस्तों हर पार्टी को ऐसी मात देगी कि यहाँ पर कोई भी पार्टी पानी भी नहीं मांग पाएगी। यानी कि दोस्तों यहाँ पर बीजेपी का तूफान आएगा जिसमें हर पार्टी उड़ जाएगी और इसी के साथ ही हर पार्टी जो है औंधे मुंह गिरेगी और ऐसी गिरेगी कि हर पार्टी जो है जमीन में घुस जाएगी, जमीन दोज हो जाएगी। और यहाँ पर दोस्तों बीजेपी के नाम तीनों सीटें हो जाएगी। इस वजह से सपा, बसपा और कांग्रेस पार्टी यहाँ पर बीजेपी का मुंह ताकते रह जाएंगे। आगे बात कर लेते हैं इसी वजह से यहाँ पर दोस्तों बुलंदशहर की सात सीटों के ओपिनियन पोल की, तो यहाँ पर दोस्तों बीजेपी के नाम दो सीटें हो जाएगी, यानी कि बीजेपी दो सीटों पर अपना कमल खिला देगी, लेकिन सपा के पाले में यहाँ की चार सीटें जाएगी। ऐसे में यहाँ पर दोस्तों बीजेपी सपा से हारेगी, लेकिन यहाँ पर दोस्तों बसपा के नाम भी एक सीट हो जाएगी। हालांकि कांग्रेस पार्टी का खाता यहाँ पर नहीं खुलेगा। ऐसे में यहाँ पर दोस्तों सपा सबसे आगे होगी, लेकिन यहाँ पर बीजेपी और बसपा भी जो है सपा को यहाँ पर रोकने का काम करेगी। आगे बागपत की तीन सीटों के ओपिनियन पोल की बात करें तो यहाँ पर दोस्तों बीजेपी का चक्रव्यूह दो सीटों पर काम कर जाएगा, यानी कि दोस्तों बीजेपी की नीतियां दो सीटों पर काम करेगी और वहां पर बीजेपी को जीत हासिल हो जाएगी। लेकिन एक सीट ऐसी होगी जहां पर सपा अपने जीत का पताका लहराएगी, वहां पर दोस्तों सपा जो है जीत के झंडे गाड़ेगी, लेकिन बसपा और कांग्रेस पार्टी का यहां पर भी जो है जनता सफाया करेगी और इन दोनों पार्टियों का यहां पर भी खाता नहीं खुलेगा। ऐसे में दोस्तों यहां पर बीजेपी और सपा के बीच सीधे तौर पर यहां पर दोस्तों बोलबाला दिखाने की जंग होगी, अपना यहां पर दमखम दिखाने की जंग होगी। आगे बात करें अलीगढ़ की सात सीटों की ओपिनियन पोल की, तो यहां पर दोस्तों चार सीटें ऐसी रहेगी जहां पर बीजेपी के कमल का बोलबाला देखने को मिलेगा और वहां पर दोस्तों बीजेपी का कमल कमाल का प्रदर्शन करेगा। तो सपा जो है दो सीटों पर जनता को मोह लेगी, वहां पर दोस्तों सपा का जादू देखने को मिलेगा। तो एक सीट ऐसी होगी जहां पर बसपा अपना जलवा दिखाएगी, वहां पर दोस्तों बहुजन समाजवादी पार्टी का हाथ जीतेगा। हालांकि यहां पर दोस्तों कांग्रेस पार्टी का हाथ खाली रह जाएगा। ऐसे में यहां पर दोस्तों बीजेपी सबसे आगे होगी, लेकिन सपा और बसपा यहां पर बीजेपी को रोकने का काम अवश्य करेगी। आगे बात करते हैं आगरा की नौ सीटों के ओपिनियन पोल की, तो ताजमहल नगरी में जो है बीजेपी और सपा के बीच सीधे तौर पर जंग होगी, लेकिन बीजेपी के नाम यहां की आठ सीटें हो जाएगी और सपा के नाम यहां की एक सीट हो पाएगी। ऐसे में दोस्तों यहां पर चारों खाने चित यहां पर सपा हो जाएगी बीजेपी से, और दोस्तों इसी के साथ यहां पर बसपा और कांग्रेस पार्टी जो है पानी भी नहीं मांग पाएगी, क्योंकि यहां पर दोस्तों ये दोनों पार्टियां तो अपना खाता भी नहीं खोल पाएगी। कहा जा रहा है कि आगरा में जो है बसपा और कांग्रेस पार्टी के लगभग छह प्रत्याशी ऐसे होंगे जो अपनी जमानत तक नहीं बचा पाएंगे। ऐसे में दोस्तों बीजेपी का तूफान बताया जा रहा है, बीजेपी की भंगवा लहर देखने को यहां पर मिलेगी, ये कहा जा रहा है जनता की ओर से। आगे बात करते हैं सहारनपुर के साथ सीटों के ओपिनियन पोल की, तो यहाँ पर बीजेपी का जो है जलजला पांच सीटों पर देखने को मिलेगा, यानी पांच सीटें ऐसी होगी जहां पर बीजेपी अपना कमल खिला देगी, तो दो सीटें ऐसी होगी जहां पर दोस्तों सपा अपने जीत के झंडे गाड़ेगी। ऐसे में यहां पर दोस्तों जो है सपा के पाले में भी दो सीटें चली जाएगी, लेकिन बसपा और कांग्रेस पार्टी अपना खाता नहीं खोल पाएगी। यानी कि यहां पर दोस्तों सपा और बीजेपी के बीच सीधे तौर पर जंग होगी और यहां पर दोस्तों पिसेगी बसपा और कांग्रेस पार्टी, क्योंकि यहां पर दोस्तों इन दोनों पार्टियों का जनता सुपड़ा साफ कर देगी। आगे बात करते हैं बिजनौर की आठ सीटों के ओपिनियन पोल की, तो यहां पर बीजेपी चार सीटों पर जीत दर्ज करेगी और वहां पर दोस्तों बीजेपी की आंधी आएगी। लेकिन दोस्तों यहां पर कांटे की टक्कर में सपा के नाम भी चार सीटें हो जाएगी। ऐसे में यहां पर दोस्तों बीजेपी और सपा के बीच कड़ा मुकाबला होगा। हालांकि बसपा और कांग्रेस पार्टी का यहां पर खाता नहीं खुलेगा। ऐसे में दोस्तों बीजेपी और सपा के यहां पर दिग्गज नेता बसपा और कांग्रेस पार्टी को बुरी तरह परास्त करेंगे। आगे बात करते हैं मुरादाबाद की छह सीटों के ओपिनियन पोल की, तो यहां पर दोस्तों सपा और बीजेपी ने अपनी पूरी ताकत झोंकी है, लेकिन जनता ने जो बीजेपी को दो सीटों पर ही जिताने का फैसला किया है। चार सीटें यहां पर सपा के पाले में जाएगी और बसपा के पाले में और कांग्रेस पार्टी के पाले में यहां की एक भी सीट नहीं जाएगी। यानी यहां पर दोस्तों सपा का पलड़ा सभी पार्टियों पर भारी देखने को मिलेगा, क्योंकि यहां पर दोस्तों किसान काफी ज्यादा संख्या में और इसी वजह से यहां पर दोस्तों बीजेपी के नाम मात्र दो सीटें ही हो पाएगी। आगे बात करें संभल की चार सीटों की ओपिनियन पोल की, तो यहां पर दोस्तों हर पार्टी जो है संभल संभल कर दाव खेलेगी। हालांकि दोस्तों किसके दाव फेल हो जाएंगे और किसके दाव सफल हो जाएंगे ये जनता तय करेगी दस मार्च को, लेकिन उससे पहले जनता का मूड बताता है कि यहां पर तीन सीटें ऐसी होगी जहां पर बीजेपी जीतेगी, यानी कि बीजेपी के प्रत्याशी तीन सीटों पर अपना कमल खिलाएंगे। तो यहां पर दोस्तों एक सीट ऐसी होगी जहां पर सपा के उम्मीदवार जो है उनकी उम्मीदों पर खरा उतर जाएंगे। हालांकि यहां पर दोस्तों बसपा और कांग्रेस पार्टी का खाता नहीं खुलेगा। ऐसे में यहां पर बीजेपी और सपा के बीच सीधा मुकाबला होगा। यहां पर दोस्तों किसी प्रकार से बसपा और कांग्रेस पार्टी जो है सपा और बीजेपी की जंग में एंटर नहीं हो पाएंगे। यहां पर दोस्तों बीजेपी और सपा के बीच नाक की लड़ाई होगी, क्योंकि यहां पर दोस्तों किसान और ब्राह्मण वोट की जंग होगी। आगे बात करते हैं रामपुर की पांच सीटों के ओपिनियन पोल की, तो यहां पर दोस्तों बीजेपी नहीं चलेगी, ना ही बसपा चलेगी और ना ही कांग्रेस चलेगी, क्योंकि यहां पर दोस्तों सपा का तूफान आएगा, सपा का जलजला देखने को मिलेगा, क्योंकि यहां पर दोस्तों सपा के नाम पांचों सीटें हो जाएगी। यहां पर दोस्तों सपा की एक ऐसी आंधी आएगी जिसमें हर पार्टी का सफाया हो जाएगा। यहां पर दोस्तों जनता जो है पूरी तरह से सपा के साथ होगी और कुल मिलाकर दोस्तों यहां पर समाजवादी पार्टी की एक ऐसी लहर देखने को मिलेगी जिसमें हर पार्टी कुल मिलाकर उड़ जाएगी। आगे बात करें अमरोहा की चार सीटों के ओपिनियन पोल की, तो यहाँ पर दोस्तों दो सीटों पर जो है बीजेपी का कमल खिलेगा तो एक सीट ऐसी होगी जहाँ पर सपा को जीता हासिल होगी। इसी बीच यहाँ पर दोस्तों बसपा के पाले में भी यहाँ की एक सीट चली जाएगी, लेकिन कांग्रेस पार्टी का यहाँ पर जनता सुपड़ा साफ कर देगी। ऐसे में यहाँ पर दोस्तों बीजेपी, सपा और बसपा के बीच जंग होगी और यहाँ पर त्रिकोणीय मुकाबला होगा। यहाँ पर दोस्तों किस पार्टी का बोलबाला ज्यादा देखने को मिलेगा ये दस मार्च को पता चलेगा, क्योंकि यहाँ पर दोस्तों फिलहाल नाक की लड़ाई हर पार्टी के लिए बताई जा रही है। आगे बात करते हैं शाहजहांपुर की छह सीटों के ओपिनियन पोल की। तो यहाँ पर बीजेपी तीन सीटों पर जीत दर्ज करेगी और वहां पर दोस्तों अपना कमल खिला देगी, यानी कि वहां पर दोस्तों अपने जीत के झंडे गाड़ेगी। लेकिन सपा के कब्जे में भी यहाँ की तीन सीटें जाएगी। ऐसे में यहाँ पर दोस्तों सपा सीधे तौर पर यहाँ पर वर्चस्व की जंग में बीजेपी को टक्कर देगी, लेकिन बसपा और कांग्रेस पार्टी यहाँ पर दोस्तों सत्ता के खेल से यहाँ बाहर हो जाएगी, यानी कि ये दोनों पार्टियां अपना खाता यहाँ पर नहीं खोल पाएगी, अपनी साख नहीं बचा पाएगी। यहाँ पर दोस्तों सीधा मुकाबला होगा बीजेपी और सपा के बीच में। आगे बरेली की नौ सीटों के ओपिनियन पोल की बात करें तो यहाँ पर दोस्तों बीजेपी चार सीटों पर अपनी धाक दिखाएगी। वहां पर दोस्तों बीजेपी का बोलबाला देखने को मिलेगा। वहां पर दोस्तों बीजेपी के नाम हो जाएगी चार सीटें, लेकिन सपा के पाले में पांच सीटें जाएगी। ऐसे में यहाँ पर दोस्तों सपा और बीजेपी के बीच में कुल मिलाकर नया पर लगाने की कांटे की जंग होगी। यहां पर दोस्तों बसपा और कांग्रेस पार्टी का जनता बेड़ा पार तो नहीं करेगी, लेकिन बंटा धार अवश्य कर देगी, यानी इन दोनों पार्टियों का यहां पर जनता सफाया कर देगी। आगे बात करें बदायूं की छह सीटों के ओपिनियन पोल की, तो यहाँ पर दोस्तों बीजेपी का चक्रव्यूह देखने को मिलेगा दो सीटों पर जहां पर बीजेपी जीतेगी। वहीं तीन सीटें ऐसी होगी जहां पर अखिलेश यादव की पार्टी समाजवादी पार्टी जीतेगी, यानी कि वहां पर दोस्तों सपा की लाल टोपी का बीच होगी। एक सीट ऐसी होगी जहां पर दोस्तों मायावती का जादू चलेगा और वहां पर दोस्तों मायावती का हाथी जीतेगा। हालांकि यहां पर दोस्तों कांग्रेस पार्टी विफल हो जाएगी, किसी प्रकार का जलवा यहां पर कांग्रेस पार्टी अपना नहीं दिखा पाएगी। ऐसे में यहां पर दोस्तों बीजेपी, सपा और बसपा के बीच जंग होगी। आगे बात करते हैं हाथरस की तीन सीटों के ओपिनियन पोल की, तो यहां पर बीजेपी के नाम दो सीटें हो जाएगी तो सपा के पाले में यहां की एक सीट जाएगी, लेकिन बसपा और कांग्रेस पार्टी यहां पर अपना खाता नहीं खोल पाएगी। ऐसे में वर्चस्व की जंग जो है बीजेपी और सपा के बीच यहां पर होगी और दोस्तों कौन यहां पर अपना झंडा गड़ेगा ये दस मार्च को ही पता चल पाएगा, क्योंकि यहां पर फिलहाल नाक की लड़ाई बताई जा रही है। आगे बात करते हैं फिरोजाबाद की पांच सीटों के ओपिनियन पोल की, तो यहां पर दोस्तों बीजेपी का तूफान तीन सीटों पर आएगा, लेकिन दो सीटें ऐसी होगी जहां पर बीजेपी का तूफान जो है सपा और बसपा रोक लेगी, क्योंकि वहां पर दोस्तों एक सीट हो जाएगी सपा के पाले में तो एक सीट हो जाएगी बसपा के पाले में। और दोस्तों कुल मिलाकर यहां पर बीजेपी सभी पार्टियों पर हावी होगी, क्योंकि यहां पर कांग्रेस पार्टी अपना खाता भी नहीं खोल पाएगी। आगे बात करते हैं कासगंज की तीन सीटों के ओपिनियन पोल की, तो यहाँ पर दो सीटें ऐसी होगी जहाँ पर बीजेपी को जीत हासिल होगी, लेकिन सपा और कांग्रेस पार्टी यहाँ पर औंधे मुंह गिरेगी। यहाँ पर दोस्तों बसपा के पाले में एक सीट जाएगी, लेकिन यहाँ पर दोस्तों कुल मिलाकर बीजेपी सबसे आगे होगी और बीजेपी यहाँ की लीडर बन जाएगी। कुल मिलाकर दोस्तों यहाँ पर सियासी पारा फिलहाल चढ़ चुका और दोस्तों जनता बता रही है कि यहाँ पर हम बीजेपी के साथ है। आगे बात करते हैं एटा की चार सीटों के ओपिनियन पोल की, तो यहाँ पर दोस्तों बीजेपी का तूफान देखने को मिलेगा और यहाँ पर दोस्तों बीजेपी तीन सीटों पर जीत दर्ज करेगी। तो सपा के पाले में यहाँ की एक सीट जाएगी, लेकिन बसपा और कांग्रेस पार्टी यहाँ पर अपनी साख नहीं बचा पाएंगे, यानी कि यहाँ पर दोस्तों सपा और बीजेपी के बीच सीधे तौर पर मुकाबला होगा। अब आगे बात करें मैनपुरी की चार सीटों के ओपिनियन पोल की, तो यहाँ पर दोस्तों न चलेगी बीजेपी की, न चलेगी बहुजन समाजवादी पार्टी की और न चलेगी कांग्रेस की, क्योंकि यहाँ पर दोस्तों सपा के गढ़ में समाजवादी पार्टी के नाम चारों सीटें हो जाएगी और यहाँ पर सपा की लहर देखने को मिलेगी और यहाँ पर इसी वजह से बीजेपी, बसपा और कांग्रेस पार्टी अपना खाता नहीं खोल पाएगी। आगे बात करते हैं फर्रुखाबाद की चार सीटों के ओपिनियन पोल की, तो यहाँ पर दोस्तों बीजेपी का खाता नहीं खुलेगा, साथ साथ बहुजन समाजवादी पार्टी भी अपना खाता नहीं खोल पाएगी, लेकिन सपा के पाले में यहाँ की तीन सीटें चली जाएगी। यहाँ पर कांग्रेस पार्टी के खाते में एक सीट जाएगी। ऐसे में यहाँ पर दोस्तों सपा को रोकने का काम कांग्रेस पार्टी के पाले में जाएगा। आगे बात कर लेते हैं कन्नौज की तीन सीटों के ओपिनियन पोल की, तो यहाँ पर दोस्तों बीजेपी के नाम दो सीटें होगी, तो सपा के पाले में यहाँ की एक सीट होगी, लेकिन बसपा और कांग्रेस पार्टी का खाता यहां पर नहीं खुलेगा। ऐसे में यहां पर दोस्तों बीजेपी को रोकने का काम सपा करेगी, लेकिन यहां पर दोस्तों बीजेपी सबसे आगे होगी। आगे बात करते हैं इटावा की तीन सीटों के ओपिनियन पोल की, तो यहां पर दोस्तों बीजेपी का जलजला देखने को मिलेगा, बीजेपी का तूफान देखने को मिलेगा, बीजेपी की भंगवा लहर देखने को मिलेगी, क्योंकि यहां पर बीजेपी के नाम तीनों सीटें हो जाएगी। सपा, बसपा और कांग्रेस पार्टी यहां पर बीजेपी का मुंह देखते रह जाएगी, क्योंकि यहां पर इन तीनों पार्टियों को करारी हार का मुंह देखना पड़ेगा। आगे बात करते हैं औरैया की तीन सीटों के ओपिनियन पोल की, तो यहां पर दोस्तों बीजेपी की आंधी दो सीटों पर आएगी, तो बसपा यहां पर एक सीट पर जीत दर्ज करेगी। हालांकि यहां पर सपा और कांग्रेस पार्टी अपना खाता नहीं खोल पाएगी। ऐसे में बीजेपी और बसपा के बीच यहां पर जंग होगी। आगे कानपुर देहात की चार सीटों के ओपिनियन पोल की बात करें तो यहाँ पर दोस्तों बीजेपी का तूफान आएगा, क्योंकि बीजेपी के नाम यहाँ की चारों सीटें हो जाएगी। यहाँ पर सपा, बसपा और कांग्रेस पार्टी अपना खाता नहीं खोल पाएगी, अपनी इज्जत में नहीं बचा पाएगी और यहाँ पर दोस्तों इन तीनों पार्टियों को जनता वोट की चोट देगी। यहाँ पर दोस्तों सियासी घमासान में जनता जो है बीजेपी के साथ चली जाएगी। आगे बात करें कानपुर नगर की दस सीटों के ओपिनियन पोल की, तो यहाँ पर दोस्तों बीजेपी आठ सीटों पर जीत दर्ज करेगी। तो दो सीटें ऐसी होगी जहां पर सपा के साथ जनता खड़ी होगी, लेकिन यहां पर दोस्तों बसपा और कांग्रेस पार्टी का खाता नहीं खुलेगा। ऐसे में दोस्तों कानपुर के लोग जो है बीजेपी और सपा के बीच देखने को मिलेंगे, लेकिन यहाँ पर दोस्तों अधिकांश लोग जो है बीजेपी के साथ खड़े होंगे। आगे बात करते हैं जालौन की तीन सीटों के ओपिनियन पोल की। तो यहाँ पर दोस्तों एक सीट ऐसी होगी जहाँ पर बीजेपी अपना कमल खिलाएगी। तो यहाँ पर एक सीट ऐसी भी देखने को मिलेगी जहाँ पर दोस्तों सपा अपने जीत के झंडे गाड़ेगी। इसी के साथ यहाँ पर दोस्तों बसपा भी एक सीट पर कब्जा करेगी, लेकिन यहाँ पर कांग्रेस पार्टी के हाथ खाली रह जाएँगे। यहाँ पर दोस्तों त्रिकोणीय मुकाबला होगा जहाँ पर बीजेपी, सपा और बसपा सत्ता के लिए लड़ेंगे। आगे बात करें झांसी की चार सीटों के ओपिनियन पोल की। तो यहाँ पर जनता जो है बीजेपी के साथ खड़ी होगी और बीजेपी से कदम से कदम मिलाकर चलेगी। और दोस्तों इसी वजह से यहाँ पर जो है सपा, बसपा और अपना यहाँ पर कांग्रेस पार्टी भी खाता नहीं खोल पाएगी। यहाँ पर दोस्तों बीजेपी चारों सीटों पर जो है भंगवा लहर लाएगी और यहाँ पर बीजेपी की आंधी में हर पार्टी उड़ेगी। आगे ललितपुर की दो सीटों के ओपिनियन पोल की बात करें तो यहाँ पर बीजेपी जो है दोनों सीटों पर जीतेगी। यहाँ पर सपा, बसपा और कांग्रेस पार्टी का जनता सुपड़ा साफ कर देगी। ऐसे में यहाँ पर दोस्तों बीजेपी का जल जला देखने को मिलेगा और बीजेपी वर्चस्व की जंग में हर पार्टी को हरा देगी, परास्त कर देगी। आगे बात करें हमीरपुर की दो सीटों के ओपिनियन पोल की, तो यहाँ पर दोस्तों वर्चस्व के मुकाबले में बीजेपी के नाम एक सीट होगी तो सपा के पाले में यहाँ की एक सीट जाएगी, लेकिन बसपा और कांग्रेस पार्टी जो है बीजेपी और सपा के चक्कर में फंस जाएँगे और इसी वजह से यहाँ पर इन दोनों पार्टियों का खाता नहीं खुलेगा। ऐसे में यहाँ पर बीजेपी और सपा के बीच जंग होगी। आगे महोबा की दो सीटों की ओपिनियन पोल की बात करें तो यहाँ पर बीजेपी एक सीट पर जीत दर्ज करेगी, तो यहाँ पर सपा का खाता नहीं खुलेगा, लेकिन बसपा के पाले में यहाँ की एक सीट चली जाएगी, लेकिन कांग्रेस पार्टी का खाता भी यहाँ पर नहीं खुलेगा। इस प्रकार से यहाँ पर दोस्तों बीजेपी और बसपा के बीच सीधे तौर पर जंग होगी। यहाँ पर दोस्तों कहा जा सकता है कि बीजेपी और बसपा के लिए नाक की लड़ाई होगी। आगे बात करें पीलीभीत की चार सीटों के ओपिनियन पोल की, तो यहाँ पर बीजेपी एक सीट पर जीत दर्ज करेगी, तो तीन सीटें ऐसी होगी जहाँ पर सपा काबिज होगी। हालाँकि बसपा और कांग्रेस पार्टी का यहाँ पर जनता सफाया करेगी। ऐसे में यहाँ पर सपा का मुकाबला बीजेपी से होगा। आगे लखीमपुर खीरी की आठ सीटों के ओपिनियन पोल की बात करें तो यहाँ पर बीजेपी जो है पाँच सीटों पर जीत दर्ज करेगी, लेकिन यहाँ की तीन सीटें ऐसी भी होगी जहाँ पर सपा अपने जीत के झंडे गाड़ेगी। हालाँकि बसपा और कांग्रेस पार्टी का यहाँ पर खाता नहीं खुलेगा। कुल मिलाकर दोस्तों यहाँ पर बीजेपी की जंग सपा से होगी और सपा ही होगी जो कि यहाँ पर बीजेपी के रथ को रोकने का काम करेगी, जो कि यहाँ पर जीत के रास्ते पर आगे बढ़ता चला जा रहा है। आगे बात करते हैं सीतापुर की नौ सीटों के ओपिनियन पोल की, तो यहाँ पर बीजेपी जो है छह सीटों पर जीतेगी, तो यहाँ पर सपा के पाले में दो सीटें जाएगी। और इसी के साथ यहाँ पर दोस्तों बहुजन समाजवादी पार्टी भी अपनी झोली में एक सीट समेटेगी, लेकिन कांग्रेस पार्टी की झोली यहाँ पर खाली रह जाएगी। यहाँ पर दोस्तों बीजेपी सबसे आगे होगी और सभी पार्टियों पर हावी होगी।
आगे हरदोई की आठ सीटों के ओपिनियन पोल की बात तक करें तो यहाँ पर बीजेपी जो है तीन सीटों पर अपने जीत के झंडे गाड़ेगी। हालांकि सपा के नाम भी यहाँ की पांच सीटें हो जाएगी, लेकिन बसपा और कांग्रेस पार्टी यहाँ पर अपना खाता नहीं खोल पाएगी। ऐसे में यहाँ पर दोस्तों सपा का मुकाबला बीजेपी से होगा। आगे उन्नाव की छह सीटों के ओपिनियन पोल की बात तक करें तो यहाँ पर बीजेपी जो है दो सीटों पर जीतेगी और सपा के पाले में यहाँ की चार सीटें जाएगी और यहाँ पर बसपा और कांग्रेस पार्टी का जनता सुपड़ा सब कर देगी। यहाँ पर दोस्तों बीजेपी की नीति दो सीटों पर सफल होगी तो सपा यहाँ पर दोस्तों चार सीटों पर काबिज होकर यहाँ पर अपना बोलबाला दिखाएगी। आगे बात करें लखनऊ की नौ सीटों के ओपिनियन पोल की, जहाँ पर बीजेपी जो है सात सीटों पर जीत दर्ज करेगी तो सपा के पाले में यहाँ की दो सीटें जाएगी, लेकिन बसपा और कांग्रेस पार्टी यहाँ पर अपना खाता नहीं खोल पाएगी और इसी वजह से यहाँ पर दोस्तों बीजेपी सभी पार्टियों की यहाँ पर लीडर बन जाएगी। आगे बात करें फतेहपुर की छह सीटों के ओपिनियन पोल की तो यहाँ पर बीजेपी जो है पांच सीटों पर जीतेगी। सपा की झोली में यहाँ की एक सीट जाएगी, लेकिन बसपा और कांग्रेस पार्टी तो यहाँ पर दोस्तों खाली आती अपने घर लौटेंगे, यानी इन दोनों पार्टियों का यहाँ पर जनता खाता नहीं खोलेगी। ऐसे में यहाँ पर दोस्तों बीजेपी को रोकने का काम सपा के पाले में जाएगा। आगे रायबरेली की छह सीटों के ओपिनियन पोल की बात करें तो यहाँ पर दोस्तों बीजेपी के नाम दो सीटें होंगी, सपा के पाले में यहाँ की एक सीट जाएगी। तो यहाँ पर दोस्तों कांग्रेस के गढ़ में बसपा का खाता नहीं खुलेगा, लेकिन कांग्रेस पार्टी के नाम यहाँ की तीन सीटें जाएगी और इस वजह से यहाँ पर दोस्तों कांग्रेस और बीजेपी के बीच सीधे तौर पर जंग होगी और कहा जाए तो यहाँ पर दोस्तों राहुल गांधी और यहाँ पर मोदी की जंग होगी। आगे बात करते हैं बांदा की चार सीटों के ओपिनियन पोल की, तो यहाँ पर बीजेपी के नाम दो सीटें होंगी तो यहाँ पर सपा के पाले में एक सीट जाएगी, लेकिन बसपा के पाले में यहाँ की एक सीट हो जाएगी। हालांकि यहाँ पर कांग्रेस पार्टी अपना खाता नहीं खोल पाएगी और इसी वजह से यहाँ पर दोस्तों त्रिकोणीय मुकाबला होगा, जहां पर बीजेपी, सपा और बसपा के बीच नाक की लड़ाई देखने को मिलेगी। आगे बात करें सुल्तानपुर की पांच सीटों के ओपिनियन पोल की, तो यहां पर बीजेपी जो है तीन सीटों पर अपने जीत के झंडे गाड़ेगी। सपा के पाले में यहां की दो सीटें हो जाएगी, लेकिन बसपा और कांग्रेस पार्टी को यहाँ पर जनता नकारेगी और ये दोनों पार्टियां यहाँ पर दोस्तों जमींदोज हो जाएगी, औंधे मुंह गिरेगी। आगे बात करते हैं चित्रकूट की दो सीटों के ओपिनियन पोल की, तो यहाँ पर बीजेपी का तूफान आएगा, बीजेपी दोनों सीटों पर काबिज हो जाएगी। यहाँ पर दोस्तों सपा, बसपा और कांग्रेस पार्टी जो है बीजेपी का मुंह ताकते रह जाएगी और बीजेपी दोनों सीटों को उड़ ले जाएगी। आगे बात करते हैं प्रतापगढ़ की सात सीटों के ओपिनियन पोल की, तो यहाँ पर दोस्तों बीजेपी का विजय रथ तीन सीटों पर कामयाबी हासिल करेगा। तो सपा के पाले में यहाँ की दो सीटें जाएगी और यहाँ पर बसपा और कांग्रेस पार्टी अपना खाता नहीं खोल पाएगी, लेकिन राजा भैया की पार्टी के नाम यहाँ की दो सीटें हो जाएगी। ऐसे में यहाँ पर दोस्तों राजा भैया की पार्टी और सपा बीजेपी को टक्कर देगी। आगे बात करते हैं कौशाम्बी की तीन सीटों की ओपिनियन पोल की, तो यहाँ पर बीजेपी का यहाँ पर किसी प्रकार से मुकाबला नहीं देखने को मिलेगा, क्योंकि यहाँ पर दोस्तों बीजेपी के नाम तीनों सीटें हो जाएगी। यहाँ पर सपा, बसपा और कांग्रेस पार्टी तो मात्र पार्टियां बनकर रह जाएगी, जो कि अपना खाता भी नहीं खोल पाएगी। आगे बात करें प्रयागराज की बारह सीटों की ओपिनियन पोल की, तो यहाँ पर बीजेपी की आंधी आएगी और बीजेपी की भंगवा लहर में जो है हर पार्टी उड़ जाएगी, क्योंकि यहाँ पर बीजेपी के नाम नौ सीटें होगी तो सपा के पाले में मात्र तीन सीटें जाएगी। हालांकि यहाँ पर बसपा और कांग्रेस पार्टी जो है सपा का वोट काटेगी, लेकिन अपना खाता नहीं खोल पाएगी और इसी वजह से यहाँ पर बीजेपी सभी पार्टियों पर भारी देखने को मिलेगी। आगे बात करते हैं बाराबंकी की छह सीटों के ओपिनियन पोल की, तो यहाँ पर बीजेपी जो है पांच सीटों पर जीतेगी, तो सपा के पाले में यहाँ की एक सीट जाएगी, लेकिन बसपा और कांग्रेस पार्टी यहाँ पर अपना खाता नहीं खोल पाएंगे और यहाँ पर ये दोनों पार्टियां अपनी इज्जत भी नहीं बचा पाएंगे। इसी वजह से यहाँ पर बीजेपी सभी पार्टियों पर हावी होगी। आगे बात करते हैं अयोध्या की पांच सीटों के ओपिनियन पोल की, तो यहाँ पर बीजेपी जो है पांच सीटों पर कब्जा करेगी और इसी वजह से यहाँ पर सपा, बसपा और कांग्रेस पार्टी का खाता नहीं खुलेगा और रामनगरी अयोध्या में जो है बसपा, कांग्रेस पार्टी और सपा का जनता सफाया कर देगी। आगे बात करते हैं बहराइच की सात सीटों की ओपिनियन पोल की, तो यहाँ पर भी दोस्तों बीजेपी का तूफान आएगा, क्योंकि बीजेपी के नाम यहाँ की सात सीटें हो जाएंगी और यहाँ पर दोस्तों सपा, बसपा और कांग्रेस पार्टी अपना खाता नहीं खोल पाएगी। कहा जा रहा है कि यहाँ पर दोस्तों बसपा और कांग्रेस पार्टी के प्रत्याशी अपनी जमानत तक नहीं बचा पाएंगे। आगे बात करते हैं श्रावस्ती की दो सीटों के ओपिनियन पोल की, तो यहाँ पर बीजेपी के नाम दोनों सीटें हो जाएगी। सपा, बसपा और कांग्रेस पार्टी यहाँ पर भी अपना खाता नहीं खोल पाएगी। ऐसे में यहाँ पर दोस्तों बीजेपी का दमखम देखने को मिलेगा। आगे बात करते हैं गोंडा की सात सीटों के ओपिनियन पोल की, तो यहाँ पर दोस्तों बीजेपी की प्रचंड लहर देखने को मिलेगी, क्योंकि यहाँ पर बीजेपी के नाम सात सीटें हो जाएगी। यहाँ पर सपा, बसपा और कांग्रेस पार्टी अपना खाता नहीं खोल पाएगी और यहाँ पर दोस्तों ये तीनों पार्टी अपनी इज्जत भी नहीं बचा पाएगी और ऐसे में यहाँ पर दोस्तों बीजेपी का पलड़ा सभी पार्टियों पर भारी देखने को मिलेगा। आगे बात करते हैं अमेठी की चार सीटों के ओपिनियन पोल की, तो यहाँ पर बीजेपी जो है दो सीटों पर जीतेगी, तो सपा के पाले में यहाँ की एक सीट जाएगी, लेकिन बसपा का यहाँ पर खाता नहीं खुलेगा। इसी बीच कांग्रेस पार्टी के नाम भी यहाँ की एक सीट हो जाएगी। कुल मिलाकर दोस्तों यहाँ पर त्रिकोणीय मुकाबला होगा, जहां पर बसपा इस खेल से बाहर रहेगी। आगे बात करते हैं अंबेडकर नगर की पांच सीटों के ओपिनियन पोल की, तो यहाँ पर बीजेपी दो सीटों पर जीतेगी, सपा के पाले में यहाँ की एक सीट जाएगी और इसी के साथ यहाँ पर बहुजन समाजवादी पार्टी के नाम दो सीटें हो जाएगी, लेकिन कांग्रेस पार्टी का यहाँ पर खाता नहीं खुलेगा। ऐसे में यहाँ पर दोस्तों बीजेपी और बसपा के बीच सीधा मुकाबला होगा। आगे बात करते हैं बलरामपुर की चार सीटों के ओपिनियन पोल की, तो यहाँ पर बीजेपी दो सीटों पर अपने जीत के झंडे गाड़ेगी। हालांकि यहाँ पर सपा और कांग्रेस पार्टी का खाता नहीं खुलेगा, लेकिन बसपा के नाम यहाँ की दो सीटें हो जाएगी। ऐसे में यहाँ पर भी दोस्तों बीजेपी और बसपा के बीच नाक की लड़ाई देखने को मिलेगी।
आगे बात करते हैं सिद्धार्थ नगर की पांच सीटों के ओपिनियन पोल की। तो यहाँ पर दोस्तों बीजेपी जो है पांच सीटों पर कब्जा करेगी, यानी कि बीजेपी का तूफान आएगा और इसी वजह से यहाँ पर सपा, बसपा और कांग्रेस पार्टी अपना खाता नहीं खोल पाएगी और इन तीनों पार्टियों को यहाँ पर जनता न करेगी। आगे बात करें बस्ती की पांच सीटों के ओपिनियन पोल की, तो यहाँ पर बीजेपी तीन सीटों पर जीत दर्ज करेगी। हालांकि सपा और कांग्रेस पार्टी का यहाँ पर जनता सुपड़ा साफ कर देगी, लेकिन बसपा के पाले में यहाँ की दो सीटें जाएगी। ऐसे में यहाँ पर दोस्तों बीजेपी और बसपा के बीच जंग होगी। आगे बात करते हैं संत कबीर नगर की तीन सीटों के ओपिनियन पोल की, तो यहाँ पर बीजेपी दो सीटों पर काबिज होगी। सपा के पाले में यहाँ की एक सीट जाएगी, लेकिन बसपा और कांग्रेस पार्टी का यहाँ पर जनता सफाया कर देगी। ऐसे में यहाँ पर बीजेपी और सपा के बीच मुकाबला होगा। आगे बात करें महाराजगंज की पांच सीटों के ओपिनियन पोल की, तो यहाँ पर बीजेपी जो है तीन सीटों पर कमल खिलाएगी। तो एक सीट ऐसी होगी जहां पर सपा की लाल टोपी का कब्जा होगा, तो यहां पर दोस्तों एक सीट बसपा के पाले में भी जाएगी। हालांकि कांग्रेस पार्टी का खाता यहां पर नहीं खुलने वाला है। ऐसे में यहां पर दोस्तों बीजेपी सभी पार्टियों पर हावी होगी। आगे बात करते हैं गोरखपुर की नौ सीटों के ओपिनियन पोल की, तो योगी की गढ़ में जो बीजेपी के नाम आठ सीट होगी, तो सपा का यहाँ पर दोस्तों खाता खुलेगा और सपा के नाम यहाँ की एक सीट होगी। लेकिन बसपा और कांग्रेस पार्टी अपनी इज्जत भी यहाँ पर नहीं बचा पाएगी, क्योंकि यहाँ पर दोस्तों इन दोनों पार्टियों को जनता ऐसा नकारेगी कि इन दोनों पार्टियों की जमानत तक नहीं बच पाएगी। आगे बात करते हैं कुशीनगर की सात सीटों के ओपिनियन पोल की, तो यहाँ पर बीजेपी पांच सीटों पर काबिज होगी। सपा के पाले में यहाँ की दो सीटें जाएगी, लेकिन बसपा और कांग्रेस पार्टी यहाँ पर भी अपना खाता नहीं खोल पाएगी। ऐसे में यहाँ पर दोस्तों बीजेपी को रोकने का काम जो है सपा करेगी। आगे बात करते हैं देवरिया की सात सीटों के ओपिनियन पोल की, तो यहाँ पर बीजेपी चार सीटों पर कमल खिलाएगी। दो सीटें ऐसी होगी जहां पर समाजवादी पार्टी का कब्जा होगा, लेकिन यहां पर दोस्तों बसपा के पाले में भी एक सीट जाएगी, लेकिन कांग्रेस पार्टी का यहां पर खाता नहीं खुलेगा। ऐसे में यहां पर दोस्तों बीजेपी और सपा के बीच जंग होगी। आगे बलिया की सात सीटों के ओपिनियन पोल की बात तक करें तो यहां पर बीजेपी जो है चार सीटों पर जीत दर्ज करेगी। समाजवादी पार्टी के पाले में यहां की एक सीट जाएगी, लेकिन बहुजन समाजवादी पार्टी के नाम यहां की दो सीटें हो जाएगी। यहां पर हालांकि कांग्रेस पार्टी का खाता नहीं खुलेगा। ऐसे में यहां पर सीधा मुकाबला बीजेपी का बसपा से होगा। आगे बात करें आजमगढ़ की दस सीटों के ओपिनियन पोल की, तो यहां पर दोस्तों बीजेपी के नाम केवल दो सीटें ही हो पाएगी और सपा का तूफान यहां पर सात सीटों पर आएगा। हालांकि यहां पर दोस्तों बसपा भी अपना खाता खोलेगी और यहां पर मायावती के हाथी के नाम एक सीट होगी, लेकिन कांग्रेस पार्टी यहां पर अपनी इज्जत नहीं बचा पाएगी और कांग्रेस पार्टी का यहां पर खाता नहीं खुलेगा।
आगे मऊ की चार सीटों के ओपिनियन पोल की बात करें तो यहाँ पर बीजेपी जो एक सीट पर जीत दर्ज करेगी। समाजवादी पार्टी के पाले में यहाँ की दो सीटें जाएगी, लेकिन यहाँ पर दोस्तों बसपा के पाले में भी एक सीट चली जाएगी, लेकिन कांग्रेस पार्टी का खाता यहाँ पर नहीं खुलेगा। कुल मिलाकर यहाँ पर त्रिकोणीय मुकाबला होगा, जहाँ पर दोस्तों सपा, बसपा और कांग्रेस पार्टी के लिए कड़ा मुकाबला देखने को मिलेगा। आगे बात करें गाजीपुर की सात सीटों के ओपिनियन पोल की, जहां पर बीजेपी चार सीटों पर जीत दर्ज करेगी। सपा के पाले में यहां की दो सीटें जाएगी, लेकिन बसपा के पाले में यहां की एक सीट चली जाएगी। हालांकि इस बीच कांग्रेस पार्टी को यहां पर भी जो है निराशा ही हाथ लगेगी, क्योंकि यहां पर दोस्तों कांग्रेस पार्टी का जनता सफाया कर देगी। आगे बात करें जौनपुर की नौ सीटों के ओपिनियन पोल की, तो यहाँ पर बीजेपी सात सीटों पर जीतेगी। सपा के पाले में यहाँ की दो सीटें जाएगी, लेकिन बसपा और कांग्रेस पार्टी दोनों को जनता यहाँ पर नकारेगी। ऐसे में यहाँ पर दोस्तों बीजेपी के तूफान को रोकने का काम जो है सपा करेगी। आगे बात करें चंदौली की चार सीटों के ओपिनियन पोल की, तो यहाँ पर बीजेपी दो सीटों पर अपने जीत का कमल खिला देगी। तो दो सीटें ऐसी होगी जहां पर समाजवादी पार्टी अपने जीत के झंडे गाड़ेगी। हालांकि यहाँ पर दोस्तों बसपा और कांग्रेस पार्टी को जनता नकारेगी और इसी वजह से इन दोनों पार्टियों का यहाँ पर खाता नहीं खुलेगा। आगे बात करें वाराणसी की आठ सीटों के ओपिनियन पोल की, तो मोदी के गढ़ में जो है बीजेपी के नाम छह सीटें होगी। सपा के पाले में यहाँ की दो सीटें चली जाएगी। हालांकि बसपा और कांग्रेस पार्टी को यहाँ पर जनता नकारेगी। ऐसे में यहाँ पर दोस्तों बीजेपी का मुकाबला जो है सपा से होगा। हालांकि बीजेपी सभी पार्टियों पर यहाँ पर भारी होगी। आगे बात करते हैं भदोही की तीन सीटों के ओपिनियन पोल की, तो यहाँ पर बीजेपी एक सीट पर जो है कमल खिला देगी। हालांकि सपा के पाले में यहाँ की दो सीटें चली जाएगी। ऐसे में यहाँ पर दोस्तों सपा जो है बीजेपी पर हावी होगी और इसी बीच यहाँ पर दोस्तों कांग्रेस पार्टी और बसपा का यहाँ पर खाता नहीं खुलेगा। आगे मिर्जापुर की पांच सीटों के ओपिनियन पोल की बात करें तो यहाँ पर बीजेपी एक सीट पर जीतेगी और कांग्रेस पार्टी का खाता यहाँ पर नहीं खुलेगा, लेकिन यहाँ पर सपा के पाले में तीन सीटें चली जाएगी। बसपा के पाले में भी यहाँ की एक सीट हो जाएगी और यहाँ पर दोस्तों समाजवादी पार्टी हर पार्टी पर जो है हावी होगी। आगे बात करते हैं सोनभद्र की चार सीटों के ओपिनियन पोल की, तो यहाँ पर बीजेपी दो सीटों पर जीतेगी। सपा के पाले में यहाँ की दो सीटें हो जाएगी, लेकिन बसपा और कांग्रेस पार्टी का यहाँ पर खाता नहीं खुलेगा। ऐसे में यहाँ पर दोस्तों बीजेपी और सपा के बीच नाक की लड़ाई होगी। और कुल मिलाकर दोस्तों इस प्रकार से अभी हमने जो एक एक करके सभी पिछहत्तर जिलों का ओपिनियन पोल आपको दिखा दिया है। अब बात करते हैं सभी यहाँ पर दोस्तों 403 सीटों के इकट्ठे ओपिनियन पोल की, तो यहाँ पर दोस्तों कुछ इस प्रकार की तस्वीर सामने आ रही है यूपी की, जहां पर बीजेपी दो सौ छप्पन सीटों पर जीतेगी, तो वहीं सपा जो है 126 सीटों पर जीत दर्ज करेगी। हालांकि बसपा के पाले में भी यहां की 14 सीटें हो जाएगी, कांग्रेस पार्टी के हाथ में यहाँ की पांच सीटें जाएगी और यहाँ पर दोस्तों अन्य के नाम दो सीटें होगी।
ऐसे में यहाँ पर दोस्तों योगी सरकार फिर से आएगी और योगी सरकार को यहाँ पर दोस्तों फिर से प्रचंड बहुमत मिलेगा। हालांकि यहाँ पर दोस्तों बीजेपी इस बार 300 प्लस का आंकड़ा नहीं दोहरा पाएगी। तो इस प्रकार से ये UP Chunav 2022 का सबसे बड़ा ओपिनियन पोल था। तो यदि आपको ओपिनियन पोल अच्छा लगा है तो आप इस वीडियो को लाइक कर दें, साथ ही साथ इस वीडियो को जो है शेयर कर दे। तो आप सभी का वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।